और अच्छी खबर आपको बताएं नियूज लेवन भारत की खबर का असर हुआ है अस्पताल में अभी थोड़ी देर पहने हमने आपको रिम्स की खबर दिखाई थी बेतर इलाज के लिए रिम्स अधीक शक को कहा है और जादो जानकारी ले इस योगी शशी हमारे साथ बनी हुई है शशी अभी अभी इस खबर पर हम बाचीत कर रहे थी कि कैसे दो बेटों ने अपनी मा को रिम्स में छोड़ कर भाग खड़े हुए अब इस खबर का असर ये हुआ है शशी की चमपई सोरेन आगे आए हैं और डी सी को इस महिला के इलाज के लिए निर्देश दिया है जी राज़दा बिलकुल ये हमारे लिए बहुत खुशी की बात है और न्यूस इलेवन भारत हमेशा से ही इस तरह के मुद्दों को दिखाता रहा है और तशाशन को अउगत कराता रहा है कि कैसे हम हमारे समाज के कुछ जरूरत मन लोग हैं जिने मदद की जरूरत है और इसी क्रम में आज परिवाहन मंत्री चमपई सोरेन ने हमारे खबर का संग्यान लेकर के उस महीला के इलाज के लिए सामने आए हैं और डी सी छवी रंजन जी को भी दिशा निर्देश दिया है उनके इलाज के लिए और इस पर उन्होंने भी ये पहल लेकर कर रिम्स के अधिक्शक से बात की है उन्हें भी जानकारी लिए है कि उस महीला से संबंदित क्या क्या परेशानी है उनको दूर करने के लिए उनसे बात की है जानकारी लिए है और बहतर से बहतर इलाज महाया कराने के लिए भी बात हुई है बिल्कुल शची ऐसे बहुत सारी जरूरत मन्द लोग है जिनकी नजर शाद हमारी नजर उन तक नहीं पहुँच पाती है और जब पढ़ती है तो उस खबर को हम जरूर दिखाने की कोशिश करते हैं तो वैसे मजबूर लोगों की मदद के लिए आगे आना बेहद जरूरी है जी बिल्कुल इसी तरह से अगर हम जरूरत मन्द लोगों की हल्प कर पाएं न्यूज 11 भारत खास टोर पर शुरूर से ही लोगों के लिए एक मदद का दरिया रहा है और आगे भी रहेगा और हमें उम्मीद है कि हम इसी तरह की जरूरत मन्दों को बहतर सुवी धाएं और मंतरी चमपई सोरे ने डीसी से वाचीत की है और बहतर इलाज के लिए कहा है मही डीसी ने भी रिमस अधीक शक को बहतर इलाज की बात कही है न्यूज 11 भारत की खबर का असर हुआ है अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको यह खबर दिखाई थी कि कैसे कांके की एक बेटों ने रिमस में छोड़ कर भाग खड़े हुए आठ दिन से वो महीला उसी जगह पर पड़ी हुई है लेकिन उसका सुद लेने वाला कोई नहीं था आज जब हमने यह खबर दिखाई और उस खबर का असर यह हुआ है कि मंतरी चमपई सोरे ने इस पर संग्यान लिया है और यह भी कहा है कि बेटा भले ही रिष्टा तोड़ दे लेकिन हम निभाएंगे और महीला का समूचित इलाज के लिए दिशा निर्देश दिया है मंतरी चमपई सोरे ने